वेल्कम टू न्यू लेसन इस लेसन के अंदर हम और जो बड़ी सारी यूट्यूब एड्स है वो बनाना सीखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं क्लस करके करता हूँ न्यू कैमपेंड देन मैं जाता हूँ रहां हूँ क्रेंट्यूटर सॉर्व तेन करता हूँ वीडियो और इस मार हम बनाते हैं नॉंस केपबल इंस्ट्रीम आइट और गन्स उस पreten आयु जो की campaign का नाम लिखना है और bidding strategy इसकी क्या है target CPM और कोई bidding strategy आप इसमें यूज नहीं कर सकते target CPM is आप 1000 impressions के कितने पैसे देना चाहते हो right तो वो target CPM then आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो जो कि आप पता ही अभी तक आप देखते आयो then delivery method आप कौन से method से payment करना चाहते हो then network आप कहाँ का एड दिखाना चाहते हो तो video partners हम नहीं लेते हो then आप यहां से language select कर सकते हो जैसा भी तक हम बाकि campaigns में करते आए then यहां से आप location ले सकते हो कहाँ पैड दिखाना चाहते हो then simple again inventory जो कि आप देखते ही रहे हो excluded content कि आप exclude करना चाहते हो सब चीद सेम है कोई भी चीज अलग नहीं है selective optimization भी सेम है devices भी सेम है frequency capping सेम है add schedule सेम है add group नाम सेम है आपकी targeting भी सेम है demographic वगरारा जो भी आप लेना चाहते हो ले सकते हो audiences भी सेम है जो भी आप audience यहां से select करना चाहते हो आप उन्हें select कर सकते हो और आप उन्हें add दिखा सकते हो same topic आप topic select कर सकते हो then again placement select कर सकते हो then आपको यहां पे लिखनी है अपनी target CPM right then आपको यहां पे लिखना है आप top content के लिए कितने पैसे देना चाहते हो, कितनी bid adjustment करना चाहते हो, right, then आपको select करनी है अपनी यहाँ पे video, कुछ भी अलग नहीं है, add बनाने का जो तरीका है, वो exactly same है, जैसे बाकी तरीके थे, बस फरक क्या है, फरक है add type में, यह जो add है, वो है non-skippable in stream, मतलब यह skip नहीं हो सकती, पहले वाली add कौन सी थी, in stream, skippable, बस यह फरक है, और कोई भी फरक दोनों adds के अंदर नहीं है, बहुत ही जादा simple है, ठीक है, तो यह आप इस तरीके से यह वाली add बना सकते हैं, अगर मैं इसको अब close करूँ, और मैं वापस जाओ new campaign में, वापस जाओ new campaign में, create a campaign without a goal करूँ, और मैं यहाँ पे जाओं, वीडियो पे, और इस बार मैं लेता हूँ, out stream add, out stream add कौन सी होती है, तो out stream add वो होती है, जो phone और tablet पे नजर आती है, यह नजर आती है, third party websites के उपर, या फिर apps के उपर, तो वो होती है, out stream add, तो मैंने यहाँ से select किया, out stream add, और यहाँ से मैंने simple कि या उसको continue, जैको कुछ फरक नहीं है, आपको campaign का नाम लिखना है, यहाँ पे bidding by default कौन सी है, viewable cpm, ठीक है कि हजार बार आपकी add लोगों को दिखे, उसके लिए क्या पैसे देना चाहते है, then again simple, आपको अपना budget लिखना है, network select करना है, जैको यह network भी, बाद में again by default selected है, वो video partners on the display network, ठीक है, यह YouTube पे add नहीं चलती, क्योंकि यह out stream add, then language, then location, then again same आपका inventory, excluded content, आपका devices, frequency, और again आपका demographic, audiences, keyword topic placement, जो भी आप अब तक आप देखते है हो, then आपको यहाँ बिडिंग लिखनी है, then आपको लेनी है, अपनी यहाँ से add, देख रहे हो, कितना simple है, तो again कोई फरक नहीं है, फरक क्या है, add type में, यह कौन सी add है, out stream, मतलब जो कहीं बाहर दिखेगी, third party websites पे दिखेगी, third party apps पे दिखेगी, और कोई फरक नहीं है, ठीक है जी, तो इसे भी close करते हैं, और नई campaign बनाते हैं, new campaign, create a campaign without a goal, अब मैं करता ह वीडियो, out stream हो चुका है, drive conversion, drive conversions का मतलब क्या है, आप जादा से जादा sale चाहते हो, यहाँ पर भी क्या फरक है, कोई फरक नहीं, campaign name same है, just इसने क्या की, bidding strategy change कर दे, bidding strategy यहाँ पे दो है, पहला maximize conversion, मतलब Google से आप क्या चाहते हो, आपकी conversion जादा से जादा हो, जादा से जाद आपकी sale आए, और पहला है target CPA, मतलब एक acquisition के आप कितने पैसे देना चाहते हो, again, अब आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, this is a target CPA, Google आप से पूछ रहे हैं कि भया, एक acquisition, एक sale के कितने पैसे देना चाहते हो, तो suppose मैंने यहाँ पर लिख दिया, 20 रुपे, अब यह क्या है, एक acquisition के मैं 20 रुपे देना चाहता हूँ, एक sale का मैं 20 रुपे देना चाहता हूँ, but this is a target, यह target जरूरी नहीं क्या achieve हो, अब मैंने 20 रुपे रख दिया, अब auction में जब मेरी ad गई, तो Google को दिखा कि भया, यह 20 रुपे है, तो बहुत कम है, जो कि बाकी लोग bid कर रहे हैं, तो मेरे ad की delivery ही नहीं आएगी, तो अगर आप target CPA के साथ test करना चाहते हो, तो आपको अपना target CPA ज़्यादा रखना पड़ेगा, आपको अपना target CPA थोड़ा set ज़्यादा करना पड़ेगा, ताकि ad को आपके impression मिले, एक बार आपकी ad को impression मिलना start हो गया, then आप अपने CPA को धीरे धीरे down कर सकते हो, ठीक है, but initially आपको CPA को high रखना, अगर आप कम करोगे, तो आपके ad को delivery नहीं मिलेगी, right, दूसरा option है आपका maximize conversion, मतलब Google खुद decide करेगा कि आपका CPA कितना होना चाहिए, एक sale के आपको कितने पैसे देनी चाहिए, then same आपका budget, then same आपका network, then same आपका language, then location, then आपका inventory type, वही same है, then optimization हम देख चुके हैं कैसे select कर सकते हो, devices, frequency, ad groups, targeting आपकी same, demographic audience, बस फरक क्या है, परक है आपका bidding strategy के अंदर, और कोई फरक नहीं है, ad बनाने में, right, तो आप देख सकते हो कि सारी ads बनाने का process एक ही होता है, तरीका एक ही होता है Google के अंदर, बस bidding change हो रही है, और ज़्यादा चीज़े change नहीं हो रही है, मतलब जो basics हैं, वही 90% आप basics, अगर आप बस इस पर focus करोगे, तो ज़्यादा फरक नहीं पड़े, right, तो आप यहां से हो देख सकते हो, plus again, अब मैं दुबारा जाता हूँ, new campaign के उपर, create a campaign without a goal, अब मैं जाता दुबारा वीडियो के उपर, और देखो, shopping, ad sequence में आपको, कल के lesson में समझाऊंगा, तो कि इसमें थोड़ी से ज़्यादा चीज़े हैं, जो आपको समझनी पड़ेंगे, shopping again, जब हम shopping ads पड़ेंगे, तम मैं आपको यह shopping माला समझाता हूँ, right, तो आप देख सकते हो, सारी ads एक ही तरीके से बनती है, कल के lesson में हम समझेंगे, ad sequence, बहुत ही जब अरदास चीज़े, ad sequence, कल के lesson में हम ad sequence के बारे में समझेंगे, ad sequence क्यासे काम करता है, हम इसकी एक ad बना के देखेंगे, ad sequence की, ठीक है जी, thank you so much for watching this lesson.